Hello everyone, I hope आप सभी अच्छे होंगे। आज जो हम स्टार्ट करने वाले हैं BPCS 185 development emotional competency. इसमें हमने पिछले वीडियो में चैप्टर वन कंप्लीट कर लिया था। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो आप उसे जाके कंप्लीट कीजिए। एंड अगर आपको फिर उसमें कोई भी डाउट आता है तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। आज हम Unit-2 करने वाले हैं जिसका नाम है concept, historical development and component of emotional intelligence. इसमें जो हमारे टॉपिक्स हैं, पहला जो टॉपिक है concept of emotional intelligence, second historical development of emotional intelligence, third components of emotional intelligence, fourth है इंटेलिजेंसी एंड इमोशनल इंटेलिजेंसी का रिलेशनशिप बताना है I Q and E Q का, एंड लास्ट हमारा बेनिफिट्स ऑफ इमोशनल इंटेलिजेंसी। तो ये हमारे पांच टॉपिक हैं जो आज हमें इस चैप्टर में कवर करने हैं। तो हम स्टार्ट करते हैं। पहले हम इंट्रो देख लेते हैं थोड़ा सा कि अगर हम इमोशनल इंटेलिजेंस की बात करें तो उससे हमें बहुत सारे एडवांटेजेस मिलते हैं। लाइक कि आप वर्ल्ड में किस तरीके से लोगों से आ, आप किस तरीके से उनसे बातें कर सकते हैं, लाइक उनसे कॉम्पिटिव करने में हमें बहुत हेल्प मिलती है। क्योंकि हम जानते हैं कि हमारे आ, हम टेक्निकली अगर चीज़ें देखें तो हम एक बुक, बुक स्मार्ट हो सकते हैं, बट अगर हमारे अंदर वो एबिलिटी ही नहीं है कि हम कुछ अपनी प्रॉब्लम्स हो गए, फ्रस्ट्रेट हो गए, कन्फ्लिक्ट्स हो गए या फिर इंटरपर्सनल रिलेशनशिप्स हो गए हमारे, अगर हम इन सब चीज़ों को डील ही नहीं कर सकते तो हमारा सर्वाइव करना बहुत मुश्किल हो जाता है। क्योंकि हम अगर पढ़ाई में अच्छे हैं और इंटेल इमोशनल इंटेलिजेंसी अगर हमारे अंदर नहीं है तो उस पढ़ाई से हमारा इमोशनल इंटेलिजेंस इंक्रीज़ नहीं होता है। उससे क्या होता है कि हमारे अंदर ये एबिलिटी होनी चाहिए कि हम जब भी हम कभी भी फ्रस्ट्रेट फील ना करें, कन्फ्लिक्ट्स हो बट उनको हम सॉल्व भी कर सकें। एंड हमारी जो रिलेशनशिप रिलेशनशिप्स हैं जिनके साथ भी, उनके साथ हम अपने रिलेशनशिप को बहुत अच्छे से मेंटेन करके रखें। एंड उसके बाद जो हमारा पहला टॉपिक आता है कॉन्सेप्ट ऑफ इमोशनल इंटेलिजेंसी। जो इमोशनल इंटेलिजेंसी का जो टर्म है वो अगर हम उसको ब्रोक डाउन करें तो उसके दो कॉन्सेप्ट बन जाते हैं, एक इमोशन और एक इंटेलिजेंसी। ये जो दोनों वर्ड हैं इमोशनल इंटेलिजेंसी एक दूसरे से कॉन्ट्रैक्ट में है। अगर हम देखें तो ये एक दूसरे से मतलब बिल्कुल कॉन्ट्रैक्ट करते हैं। अब अगर हम ये देखें कि जो इमोशंस हैं वो कहाँ से ड्राइव हुआ है, वो लैटिन से लिया गया है मोइट्री और मूवर। इसका मीन होता है to move, to stir up, to aggregate और टू एक्साइट।
अगर हम ये देखें कि जो ई आई है वो है क्या, ई आई क्या है कि ई आई का पर्पस ये होता है कि वो हमें आइडिया देता है कि हम किस तरीके से सोचें और हमारे इमोशंस, इन दोनों को एक साथ लेके आता है। इमोशंस क्या होता है कि इमोशंस जब भी हम कुछ सोचते, लाइक इमोशन एग्जिट करता है थिंकिंग को, और थिंकिंग क्या एनालाइज करता है कि हम इमोशंस को कैसे रेगुलेट करें। अगर हम डेफिनेशन देखें ई आई की, तो एक बहुत पॉपुलर और फेमस डेफिनेशन है ई आई की। E I is a capacity for recognition over own feelings and those of others, for motivating ourselves and for managing emotions well in ourselves in and in our relationship. अब इसका मतलब क्या होता है, ई आई की एक ई आई ह-, अ, मतलब हमारी हेल्प करता है कि हमारे अंदर वो एक कैपेसिटी लेके आता है कि हम किस तरीके से अपने खुद की फीलिंग को हम देख पाते हैं कि हमें कैसे उसको रिकॉग्निशन करना है, लाइक फिर उसके बाद दूसरों की फीलिंग्स को भी हम कैसे मैनेज कर सकते हैं, उनको कैसे देख सकते हैं, लाइक उसको कैसे हैंडल करना है। और हमें मोटिवेट भी करता है कि आप खुद को मोटिवेट करो किसी भी चीज़ से रिलेटेड, काम से रिलेटेड, लाइक किसी से बात करने से रिलेटेड हमें मोटिवेट करता है और हमारी हेल्प करता है कि हमें अपने इमोशंस को कैसे दिखाना है, दूसरों के साथ कैसे करना है, इन सब चीज़ों में हमारी हेल्प करता है और ख़ास करके हमारी रिलेशनशिप में भी। एंड इमोशनल इंटेलिजेंसी रेफर करता है non cognitive ability of a person, मतलब जो जिन पर्सन नॉन एबिलिटीज़ जिनकी है नॉन कॉग्निटिव एबिलिटी, उस इमोशनल इंटेलिजेंसी को भी वो रेफर करता है। उसमें क्या होता है कि वो एक एबिलिटी लेके आता है जिससे हम अपने इमोशंस को लेके अवेयर रहते हैं, खुद के भी और दूसरों के भी। और जो नॉन कॉग्निटिव एबिलिटी होता है वो होता क्या है, वो ये होता है वो हमारी जो कैपेसिटी को बढ़ाता है, लाइक जैसे कि मोटिवेशन हो गया, फोकस हो गया, कॉन्फिडेंस लेके आना, टीम वर्क में काम करना, खुद सेल्फ डिसिप्लिन लेके आना, इन सब चीज़ों को बढ़ाने में हमारी हेल्प करता है। अब एक लाइन है जो मैं जब पढ़ रही थी तो मुझे बहुत अच्छी लगी थी। एरिस्टोटल ने एक लाइन पुट किया है यहाँ पे, anyone can become angry, that is easy, but to be anger with the right person and to the right degree and at the right time and for the right purpose and in the right way, that is not within everybody power and is not easy.
ये लाइन पढ़ने के बाद काफ़ी चीज़ क्लियर हुई होगी कि अगर कोई भी बंदा या बंदी, कोई भी एनीवन कि जो भी गुस्सा होता है, क्या वो इजी है? वो मतलब इजी है कि हम इजीली गुस्सा हो जाती है किसी पे भी, कहीं पे भी, और कोई भी हो सकता है। बट बात यहाँ पे आती है कि आप जो गुस्सा हुए हो, क्या आप उस, आपने क्या वो उस टाइम पे आपने किसी सही बंदे के ऊपर अपना गुस्सा उतारा है या सही बंदे पे गुस्सा हुए हो, या आपने उस टाइम पे क्या आप सही उसे कुछ सुना रहे हो, क्या वो टाइम सही है आपके गुस्सा होने का, या आप जो गुस्सा हुए हो इसका जो पर्पस है क्या वो सही ही है, या वो जिस तरीके से आपने उस बंदे से गुस्सा किया, मतलब लाइक उसे कुछ कुछ बातें जो बोली, जिस तरीके से बोली, क्या वो सही था। ये चीज़ हमें समझनी बहुत ज़रूरी होती है और इसी चीज़ को अगर कोई समझ जाता है, मतलब वो इमोशनल इंटेलिजेंस उसके अंदर है। क्योंकि इमोशनल इंटेलिजेंस हमें यही चीज़ से बताती है कि हमारी कैप, हमारे अंदर वो एबिलिटी होनी चाहिए कि हम सही टाइम पे और गलत टाइम को समझें कि हमें किस टाइम पे अपने इमोशंस, अपने चीज़ों को दिखाना चाहिए और किस टाइम पे हमें नहीं दिखाना चाहिए। अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक आता है historical development of emotional intelligence. अब इमोशनल इंटेलिजेंसी का हिस्ट, पहले क्या-क्या डेवलपमेंट हो चुका था, अब हमें वो देखना है। जो कॉन्सेप्ट है इमोशनल इंटेलिजेंसी, ये जो अर्ली साइकोलॉजिस्ट में मतलब ये कॉन्सेप्ट डाल दिया गया है इंटेलिजेंसी का। अब जो थ्रोन डाइकी है 1920 में इन्होंने तीन तरीक तीन डोमेन बताए थे इस क्लासेस से, जैसे पहला एब्स्ट्रैक्ट, एनालिटिक और verbal, second mechanical performance and visco spiritual, and third social और प्रैक्टिकली। ये इन्होंने 1920 में बताया था। एंड उसके बाद होवर्ड गार्डनर ने 1983 में आठ डिफरेंट एबिलिटीज़ को बताया था, जैसे म्यूज़िकल हो गया, विजुअल हो गया, वर्बल हो गया, बॉडिकली हो गया, लॉजिकल हो गया, interpersonal and intrapersonal and naturalistic. उसके बाद स्टर्नबर्ग ने भी 1985 में तीन टाइप्स बताए थे इंटेलिजेंसी के, जैसे analytical, creativity and partial intelligence. ये अलग-अलग टाइम के अलग-अलग तरीके से हिस्टोर मतलब डेवलपमेंट किए गए थे इमोशनल इंटेलिजेंसी के। अब उसके बाद जो कॉन्सेप्ट आता है कंपोनेंट ऑफ इमोशनल इंटेलिजेंसी, ये वाला जो टॉपिक है ये तो हमारे लिए इम्पोर्टेंट भी है, क्योंकि ये वाले क्वेश्चन काफ़ी बार पूछा गया है एग्जाम में।
तो जो पहला जो पहला पॉइंट आता है हमारा परसीविंग इमोशंस। परसीविंग इमोशन में क्या है कि इनका मतलब हुआ कि आप अपने इमोशंस को कैसे महसूस करते हो, लाइक कि आपके अंदर वो एबिलिटी को रजिस्टर करता है कि आप किस तरीके के अपने इमोशंस और दूसरों के भी इमोशंस को कैसे रिकॉग्नाइजिंग करते हो। जैसे अ, हम ये बोल सकते हैं ना कि जैसे लोग, हम ये देखते हैं कि लोगों के अंदर कितने ज़्यादा इमोशनल इंटेलिजेंसी है कि वो आइडेंटिफाई करे कि वो एक पर्टिकुलर इमोशन पे क्या फील कर रहे हैं एंड उसको किस तरीके से प्रेजेंट कर रहे हैं। या तो जैसे हो सकता है कि वो बोल के अपनी फीलिंग्स बता सकता है या फिर फेशियल फेशियल एक्सप्रेशन से बता सकता है। तो ये हो गया हमारा परसीविंग इमोशंस कि वो एक पर्टिकुलर इमोशन को पर्टिकुलर किस तरीके से अपने इमोशन को दिखा सकता है। फॉर एग्जांपल, जैसे आप, जैसे हम ये देख सकते हैं कि जैसे दूसरे लोग खुश हैं, ठीक है, वो मतलब कोई खुश है तो वो अपनी फीलिंग्स दिखाएगा, खुश है, सैड है, हैप्पी है, मतलब कैसा है, तो हम उसके फेशियल एक्सप्रेशन से हम या फिर उसके बॉडी लैंग्वेज से हम समझ जाते हैं कि वो बंदा खुश है, उदास है या फिर गुस्से में है। तो ये एबिलिटी हमारे अंदर होनी चाहिए कि हम जब कोई दूसरा व्यक्ति अपने इमोशंस को महसूस कर रहा है, लाइक वो फील कर रहा है एंड उसके इमोशंस को हम महसूस कर रहे हैं कि वो एक्चुअल में क्या फील कर रहे हैं। ठीक है, पहला पॉइंट हो गया हमारा ये। दूसरा पॉइंट आता अंडरस्टैंडिंग इमोशन। अंडरस्टैंडिंग इमोशंस का मतलब हुआ कि आप इमोशंस को कितना अंडरस्टैंड करते हो, कितना समझते हो। ये जो कंपोनेंट है ये हमें रेफर करता है कि आपका ये जो भी इमोशंस आते हैं, लाइक या फिर आपका जो बिहेवियर होता है, मतलब इमोशंस के बाद जो आपका बिहेवियर आता है ना, उसके बारे में हमें इंफॉर्मेशन देता है एंड उसके बारे में हमें बताता है कि जैसे कोई भी इमोशंस हो गया, ठीक है, कि आपका ये इमोशंस बाहर आ रहा है, जैसे आप गुस्सा हो रहे हो, ठीक है, तो आप गुस्से में आप इमोशंस बाहर लेके आ रहे हो, तो उसके बारे में हमें बताता है कि हमें उससे रिलेटेड कैसे बिहेवियर करना चाहिए। लाइक हमें अगर हम इमोशनल इंटेलिजेंसी है तो जैसे होता है कि हमारे अंदर इमोशनल इंटेलिजेंसी काफ़ी अच्छी है, तो उससे क्या होगा कि हम बेटर तरीके से हम अपने इमोशंस को दिखा पाएंगे। हमें पता है कि अगर अभी दिखाया तो शायद गड़बड़ है, ये सही टाइम नहीं है मेरा गुस्सा दिखाने का, तो मैं ये मेरे लिए राइट टाइम नहीं है तो मैं नहीं दिखाऊंगी, और मुझे लगता है कि ये राइट टाइम है तो मुझे दिखाना चाहिए तो मैं दिखाऊंगी। बट एक तरीके से होना चाहिए, बताने का तरीका सही होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि आप चिल्ला के बोल रहे हो, हाथापाई कर रहे हो, लाइक वो चीज़ें नहीं होनी चाहिए। ये हमारे इमोशंस को समझने की कैपेसिटी हमारे अंदर नहीं है, तो वो इस चीज़ से वजह से होता है।
ठीक है। अब आता है हमारा थर्ड पॉइंट, मैनेजिंग इमोशन। अब मैनेजिंग इमोशन का मतलब क्या हुआ कि आप किस तरीके से इमोशंस को मैनेज करते हो। लाइक लाइक, जैसे आपने पहले देख लिया कि आपने आपके इमोशंस आए, आपने उनको महसूस किया एंड फिर उसके बाद उसको अंडरस्टैंड करने की कोशिश की। फिर उसके बाद आता है कि क्या आपका मैनेजिंग करने की कैपेसिटी आपके अंदर है या नहीं है। जैसे कि हम कैसे चेंज कर सकते हैं, ये जो है ना, ये हमारे खुद के ऊपर भी और दूसरों के ऊपर भी हमें अप्लाई करना चाहिए। जैसे कोई भी सिचुएशन आए, उस सिचुएशन से रिलेटेड हमारे इमोशंस बाहर आते हैं, तो हमें ये चीज़ अवेयर होनी चाहिए कि वो इमोशंस को उस टाइम पे हमें दिखाना चाहिए या नहीं दिखाना चाहिए। उस टाइम पे अगर हम गुस्सा हैं तो क्या उसको हमें दिखाना चाहिए या नहीं दिखाना चाहिए, ठीक है। और अगर हम गुस्सा हैं, लाइक लो फील कर रहे हैं या कुछ और हो गया, जैसे मेरा मन नहीं कर रहा है, तो लाइक हम इन इमोशंस को कैसे मैनेज कर सकते हैं। कुछ टेक्निक्स होती हैं, डीप ब्रीथिंग हम कर सकते हैं, रियलाइजेशन स्ट्रेटजीज अपना सकते हैं, या आपको जो भी आपको लगता है कि मैं ये टेक्निक को अपना के अपने आप को मैनेज, अपने इमोशंस को मैनेज कर सकता हूँ, तो हम वो चीज़ कर सकते हैं। वो हर पर्सन, हर बंदे का, हर व्यक्ति का अलग-अलग होता है तरीका कि वो किस तरीके से करता है। एंड उसके बाद फोर पॉइंट पॉइंट आता है यूजिंग इमोशंस। अब यूजिंग इमोशंस का मतलब क्या हुआ कि हमारे अंदर वो एक एबिलिटी होती है कि हमें उस टाइम, किस टाइम पे हमें अपने इमोशंस को यूज़ करना चाहिए, उसको किस तरीके से डील करना चाहिए और साथ ही साथ किस तरीके से हमें अपने इमोशंस को मैनेज करना चाहिए। इसमें क्या होता है कि इसमें हमारी स्किल इन्वॉल्व होती है कि हम किस तरीके से इमोशंस को लेके हम सोचते हैं, डिसीजन मेकिंग और किस तरीके से डिसीजंस लेते हैं एंड हमारा किस तरीके से रिलेशनशिप होता है दूसरों के साथ, वो उस सब चीज़ों के ऊपर डिपेंड करता है एंड तब जाके हम अपने इमोशंस को एनहेंस करते हैं। अब हमारा टॉपिक आता है intelligence and emotional intelligence relationship between IQ and EQ। अब IQ एंड EQ का रिलेशनशिप हमें बताना है। अब जैसे इंटेलिजेंसी, इंटेलिजेंसी का मतलब तो ऑलमोस्ट समझ समझ ही गए होंगे कि उसको कैजुअली हम कॉग्निटिव इंटेलिजेंसी मतलब कॉग्निटिव से हम एक्वायर करते हैं, लाइक लाइक कि वो कॉग्निटिव है, कि हम ये भी बोल सकते हैं लाइक अकेडमी इंटेलिजेंसी भी हम बोल सकते हैं कि आप कितना इंटेलिजेंसी हो, मतलब हमारी ऐसी एबिलिटी जिसमें हम एडजस्ट कर लेते हैं एनवायरनमेंट को, लाइक एनवायरनमेंट में एनवायरनमेंट में जो भी चीज़ें चल रही हो पढ़ाई से रिलेटेड या अदर एक्टिविटीज़ कुछ भी एनी वन, तो उन सब चीज़ों को हम अपने अंदर जो है ना हमारी एबिलिटी, उसमें हम उसको एडजस्ट कर लेते हैं, ठीक है। तो और भी बहुत सारे टाइप्स के इंटेलिजेंसी होती है, जैसे सोशल एंड इमोशनल इंटेलिजेंसी। हम एकेडमी इंटेलिजेंसी भी बोल सकते हैं, कॉग्निटिव इंटेलिजेंसी भी बोल सकते हैं, सोशल इंटेलिजेंसी भी बोल सकते हैं एंड इमोशनल इंटेलिजेंसी भी बोल सकते हैं। अब वेशल ने 1958 में डिफाइन किया था कि intelligence is the aggregate और global capacity of the individual to act purposefully, to think rationally and to deal effectively with environment. इनका कहने का मतलब हुआ कि इंटेलिजेंसी जो है वो हमारे ग्लोबल कैपेसिटी है एक व्यक्ति की, क्योंकि वो किस तरीके से उसका मतलब एट होता है कि वो किस तरीके, किस पर्पस पे वो अपना काम करता है, वो चीज़ों को लेके रैशनली वो चीज़ों को लेके सोचता है एंड जो भी चीज़ हो हो रही होती है एनवायरनमेंट में उससे लेके वो बहुत इफ़ेक्टिव तरीके से डील करता है हर एक चीज़ को, ठीक है। अब आता है इमोशनल इंटेलिजेंसी बाय पर्पोजिंग। अब इमोशनल इंटेलिजेंसी का कैसे पर्पोज करता है, लाइक हम ये बोल सकते हैं कि जो बहुत सारे टाइप्स के होते हैं इंटेलिजेंसी, बिकॉज क्योंकि इंटेलिजेंसी सिर्फ एक ही चीज़ पे हमारा इन्वॉल्व नहीं होता है। लाइक इंटेलिजेंसी हमारी हेल्प करता है कि हम अपने लाइफ में कैसे सक्सेसफुल होते हैं, लाइक एनवायरनमेंट में जैसे गेम्स हो गए और अदर डांस हो गया, सिंगिंग हो गया, इन सब में एक हर एक व्यक्ति के अंदर वो इंटेलिजेंसी है अपने एक चीज़ को एक टॉप ले लेके कि हाँ उसके अंदर ये एक पॉइंट है कि वो उसके अंदर डांस है तो उसको डांस से रिलेटेड जो भी नॉलेज है वो सब है, ठीक है। तो ये एक सिर्फ एक चीज़ को लेके नहीं करता, ये हर एक चीज़ को लेके अपना दिखाता है कि एक इंटेलिजेंसी मतलब हर एक व्यक्ति के अंदर अलग-अलग तरीके की इंटेलिजेंसी होती है। फिर आता है हमारा cognitive intelligence measured by intelligence quotient and emotional intelligence measured through emotional quotient are distinct construct. अब यहाँ पे बात हो रही है कि जो आईक्यू है, जो हमारा कॉग्निटिव इंटेलिजेंसी है वो मेज़र करता है हमारे आईक्यू को, और जो इमोशनल इंटेलिजेंसी है वो हमारा जो अगर हम उसको मेज़र करते हैं तो हम ईक्यू के थ्रू उसको मेज़र कर सकते हैं। अगर हमारा आईक्यू हाई है तो ऐसा ज़रूरी नहीं है कि हमारा इमोशनल क्वोशेंट भी हाई हो, ठीक है। ये पहला पॉइंट हो गया। सेकंड पॉइंट आता है will having a high EQ may indicate a high or average IQ at least and predict success at work better than IQ alone. अब यहाँ पे बोल रहे हैं कि EQ जो है मतलब इमोशनल क्वोशेंट वो हाई भी हो सकता है और एवरेज भी हो सकता है। उससे क्या होगा कि हम आईक्यू अगर मीन्स यहाँ पे बोल रहा है कि अगर आप इमोशनल क्वेश्चन हो, मतलब इमोशनल इंटेलिजेंसी अगर आपके अंदर वो थोड़ी कम भी है या फिर बहुत ज़्यादा भी है तो वो चल जाएगा, उसमें दिक्कत नहीं है, ठीक है, वो आपकी हेल्प करेंगे सक्सेस करने में। बट अगर आपका I Q means emotional नहीं, सॉरी इंटेलिजेंस क्वेश्चन अगर आपका सक्सेस पानी है तो आप इसको अकेले नहीं पा सकते हो। साथ में अगर I Q आपके अंदर है बट आपके अंदर ई क्यू नहीं है तो आप अपनी लाइफ में सक्सेस नहीं हो सकते हो। क्योंकि अगर आप अकेडमी सक्सेस मतलब अकेडमिक करियर में अगर आपने बहुत अच्छे नंबर ले आए या बहुत अच्छे चले तो वो चल सकता है, लेकिन अगर आपने इमोशनल इंटेलिजेंस आपके अंदर नहीं है, लोगों की फीलिंग्स समझना, खुद की फीलिंग्स देखना, अगर आपके अंदर वो चीज़ नहीं है तो आप कभी भी अपनी लाइफ में सक्सेस नहीं हो पाएंगे, ठीक है। उसके बाद आता है अगर I Q हमारा प्रेडिक्ट करता है अकेडमी सक्सेस में, it may not necessary lead to success in life. अब इन्होंने यही चीज़ बोली है कि I Q आपकी अकेडमी सक्सेस में तो आपकी हेल्प कर सकता है बट आपकी लाइफ की सक्सेस के लिए ज़रूरी नहीं है, मतलब ज़रूरी नहीं है इन द सेंस कि आप अगर I Q आपकी कम ज़्यादा है इसका कोई मैटर नहीं करता आपकी लाइफ के सक्सेस में, लेकिन अगर आपका ई क्यू है वो आपकी लाइफ में भी सक्सेस में आपकी हेल्प करेगा और साथ ही साथ आपकी एकेडमिक करियर में भी आपकी हेल्प करेगा। तो इमोशनल इंटेलिजेंस से इसका क्या है कि ये दो समअप है, मतलब इसके दो कॉन्सेप्ट है, इमोशन एंड इंटेलिजेंसी। इसमें क्या है कि आपका जो आपकी स्टडी का हो गया और आपकी परफॉर्मेंस, इन दोनों का इम्पैक्ट आपका होता है, ठीक है। तो ये था हमारा ban relationships I Q and E Q का। अब आता है हमारी बेनिफिट्स ऑफ इमोशनल इंटेलिजेंसी। अब इमोशनल इंटेलिजेंसी का जो पहला बेनिफिट है वो पहला है allow individual to tap into not just thinking capacity but also leverage information and strength that emotions bring. अब ये बोल रहे हैं कि आपकी जो एक व्यक्ति सिर्फ और सिर्फ ये नहीं है कि वो उसकी थिंकिंग की जो कैपेसिटी है वो ही आए, लेकिन यहाँ पे बात हो रही है कि उसको लेवरेज इंफॉर्मेशन होनी चाहिए, उसके अंदर स्ट्रेंथ होनी चाहिए कि आप इमोशंस को किस तरीके से प्रेजेंट करना है, किस तरीके से दिखाना है एंड किस तरीके से बिहेव करना है। आपको सिर्फ ये नहीं है कि आपके अंदर नॉलेज है तो भाई चल गया काम, या लाइक आपने उसके बारे में सोच लिया लाइक हो गया काम, नहीं, आपको उसके बारे में इंफॉर्मेशन होनी चाहिए तभी आप इमोशनल इंटेलिजेंसी हो।
सेकंड पॉइंट आता है facilitate understanding of self and others. आपको खुद को और दूसरों को अंडरस्टैंड करना चाहिए कि आप फील क्या कर रहे हो। थर्ड आता है encourage and enable empathy so that the quality of interpersonal interaction improve. हम्म, हमें जो एम्पैथी, एम्पैथी है उसको एंकरेज करना चाहिए और उसको अनेबल करना चाहिए सो डैट कि हमारा जो इंटरेक्ट है दूसरों के साथ और उसके साथ क्या होगा कि वो इम्प्रूव होता जाएगा एंड हम अच्छे से लोगों से बात कर पाएंगे। फोर्थ पॉइंट आता है adds competitive advantage over just cognitive intelligence and technical skills. इसमें क्या है कि हमें सिर्फ जो एड्स हो गए, लाइक एग्ज़ाम्स हो गए, इंटरव्यू हो गए, या टेक्निकली स्किल्स हो गई, इन सबको हमें ना एक एडवांटेजेस लेना चाहिए ताकि हम जो भी कॉम्पिटिव कंपटीशन हो हमारा तो उसमें हम बेटर तरीके से परफॉर्म कर पाए। लाइक हमारे स्किल्स, इन स्किल्स को हमें इम्प्रूव करना चाहिए ताकि हम अपनी जो सक्सेस हैं उसे हम हासिल कर सकें। फिफ्थ पॉइंट आता है allow individual more agency and control over which emotions they would like to experience, experience more of and which ones they consider undesirable in a given situation and would like to switch from. अब इन्होंने बोल रहे हैं कि हमें जो भी, अ, जो भी हमारे, जो हमें अपने इमोशंस को कंट्रोल करना चाहिए, लाइक जो भी हम किसी भी, अ, अनडिज़ायरेबल सिचुएशन के ऊपर हम जो भी, अ, रिएक्ट करते हैं, लाइक ये हमें नहीं करना चाहिए, लाइक उन सब चीज़ों को कैसे हमें बंद करना है, कैसे रोकना है, तो उन पे हमें किस तरीके से एक व्यक्ति को कंट्रोल करना चाहिए, ये चीज़ें भी हमें इमोशनल इंटेलिजेंसी में पता चलती है। लाइक हम कंट्रोल कर सकते हैं अगर हमारे अंदर इमोशनल इंटेलिजेंसी है तो। तो ये थे हमारे बेनिफिट्स एंड यहाँ पे हमारा चैप्टर होता है ख़त्म। एंड आई होप आप सबको अच्छे से समझ में आ गया होगा। एंड अगर फिर भी अगर आपको कोई भी किसी भी टॉपिक में कोई भी डाउट होता है तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं, मैं फिर से उस पर आपको एक्सप्लेन करने की कोशिश करूँगी ताकि आपको समझ में आ जाए। एंड आज के लिए इतना ही। एंड इसका पीडीएफ आपको हमारे Telegram channel पे मिल जाएगा, वहाँ से नोट्स पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। And thank you so much and bye bye.